हेलो फ्रेंड्स तो मेरे पास दो माखन मटकी केक के ऑर्डर आए थे जन्माष्टमी पर। तो मैंने सिंपल इसमें कुछ भी नहीं किया है, इसको छः इंच के मोल्ड में बेक कर लिया था। मैदा से स्पॉन्ज बनाती हूँ मैं, आपको हर बार ही बताती हूँ कैसे मैदा से स्पॉन्ज बनाए, कैसे चॉकलेट गनाश बनाए, कैसे चॉकलेट क्रीम बनाए, कैसे विप क्रीम बनाए। सारी रेसिपी हम मैं आपके साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ, तो आप पहले की वीडियो ज़रूर देख लेना। ये सारी चीज़ें बार बार दिखाने से वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, इसलिए मैंने डायरेक्ट आपको इस तरीके से दिखाया है डेकोरेशन। तो सिंपल मैंने चॉकलेट गनाश से और विप क्रीम से अच्छे से क्रम कोट करके इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था। उसके बाद इसको फ्रिज में से निकाल के मैंने नीचे से थोड़ा थोड़ा कट किया है और इसी जो कट किए हुए जो पार्ट है उसको मैंने ऊपर स्टिक कर दिया है। गोल आपको इस तरीके से इसको स्टिक करना है टुकड़ों को, ताकि आपके जो केक है ऊपर से गोल बन जाए वो, क्योंकि हम मटके केक बना रहे हैं तो वो नीचे से भी थोड़ा सा गोल होना चाहिए और ऊपर से भी गोल होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको ऊपर से भी क्रम कोट कर दिया है थोड़ी थोड़ी क्रीम से, और नीचे से भी थोड़ी थोड़ी मैंने क्रीम लगा दी है इस तरीके से। आप देख सकते हैं बिल्कुल मटकी शेप का आपको इसको करना है, इससे केक बहुत ज़्यादा लुक अच्छा आएगा केक का। तो फ्रेंड्स थोड़ी थोड़ी व्हिप क्रीम लगाते हुए नीचे से मैंने अच्छे से जहाँ से कट किया था उससे थोड़ी थोड़ी क्रीम से मैं कवर कर लूँगी। बहुत ज़्यादा क्रीम आपको अभी अप्लाई नहीं करनी है क्योंकि हम इसमें कलर वाली क्रीम भी यूज़ करेंगे और फिर माखन भी हम क्रीम से ही बनाएंगे, तो इस केक में बहुत ज़्यादा क्रीम का यूज़ हो जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है इस टाइम पे बहुत ज़्यादा क्रीम आपको नहीं लगानी है। तो मैंने अच्छे से क्रम कोटिंग इसकी कर ली है। इसके बाद मैंने यहाँ ब्लू कलर की क्रीम ली है। तो सिंपल व्हिप क्रीम में मैंने चार से पाँच ड्रॉप जितना ब्लू जेल फूड कलर डाला था। तो व्हिप क्रीम में आपको जेल फूड कलर का इस्तेमाल करना है, इससे जो क्रीम है वो पतली नहीं होगी। इसके बाद मैंने क्रीम को पाइपिंग बैग में डाल के इस तरीके से मैं लगा दूंगी। अब मैंने यहाँ लिया है एक स्क्रैपर, तो ये मेरे पास प्लास्टिक का टुकड़ा बहुत दिनों से रखा हुआ था, तो मैंने इसको कट करके इसकी स्क्रैपर बना लिए हैं। तो कुछ छोटे कुछ बड़े इस तरीके से मैंने स्क्रैपर बनाए हैं। तो कैंची से कट करके आप अपने मन चाहे तरीके से स्क्रैपर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप जो भी प्लास्टिक के टुकड़े हैं उसका यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसको अच्छे से क्लीन करके इसको कट कर लिया था, तो इसी से मैं शेप दे रही हूँ। आप देख सकते हैं आपको थोड़ा सा स्क्रैपर को लेना है।
फोल्ड कर
इसके बाद आप इस केक की शेप दे सकते हैं, बहुत ही आसान हो जाता है। बट गोल केक है तो टाइम बहुत ज़्यादा लगता है इसकी फिनिशिंग करने में, क्योंकि बहुत ज़्यादा केक जो नहीं बनाते हैं उनके लिए तो बहुत ही मुश्किल है। मुझे भी इस केक को बहुत ज़्यादा समय लगा था फिनिशिंग करने में, बट फिर भी जितना पॉसिबल हो सका उतनी फिनिशिंग मैंने इसकी कर दी थी। इसके बाद मैंने पाइपिंग बैग में ब्लू कलर की क्रीम फिर से फिल की और मुंह इस तरीके से मैं बना रही हूँ। तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, वीडियो में जिस तरीके से दिखा रही हूँ इस तरीके से आप ऊपर मुंह बनाते हुए क्रीम लगा ले। इसके बाद आप एक छोटा स्क्रेपर ले, मैंने वही प्लास्टिक के टुकड़े लिए हैं, इसको मैंने छोटे छोटे कट कर लिए हैं। तो स्क्रेपर को आप इस तरीके से टर्न टेबल को घुमाते जाएं, स्क्रेपर घुमाते जाएं। बहुत ही सावधानी से करना है आपको ये काम, क्योंकि ये जो स्क्रेपर है वो नीचे लगेगा अगर हमारे केक में तो उसकी फिनिशिंग ख़राब होगी। मुझसे भी बहुत बार लगा था, मैंने दोबारा इसकी फिनिशिंग की थी। तो फ्रेंड्स वीडियो में जिस तरीके से दिखा रही हूँ टर्न टेबल को घुमाते हुए आप इस तरीके से मुँह बना ले।
थोड़ा थोड़ा आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही आसानी से बन जाएगा, लेकिन जो बिगिनर्स हैं उनको थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो इस तरीके से इसके ऊपर घुमाते हुए आप इसका मुंह बना लें।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं
मैंने अच्छे से इसका जो मुंह है मटके का वो बना लिया है। इसके बाद मैंने वाइट कलर की क्रीम फिल की एक पाइपिंग बैग में और उसमें छोटा सा कट किया और मैं इस तरीके से बॉर्डर बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप अपने पसंद से या फिर जिस तरीके से आपने को कस्टमर ने फ़ोटो भेजी उस तरीके से आप बना सकते हैं। मुझे जो कस्टमर ने फ़ोटो भेजी थी उसमें डिज़ाइन कुछ इसी तरीके से था, तो मैंने उसी तरीके से इसको बनाया है। और आप देख सकते हैं केक बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है अभी से ही। तो आप अपने तरीके से कलरफुल क्रीम भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। मुझे सिंपल वाइट कलर की क्रीम से इसका डिज़ाइन बनाना था। तो आप देख सकते हैं मैंने सिंपल डिज़ाइन बनाया है बट बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसके बाद मैंने मटकी के अंदर माखन फिल किया है। तो माखन फिल करने के लिए आपको सिंपल सॉफ्ट पिक वाली क्रीम लेनी है, बहुत ज़्यादा स्टिफ पिक वाली क्रीम नहीं लें, नहीं तो माखन वाला जो लुक है वो बिल्कुल परफेक्ट नहीं आएगा। और पाइपिंग बैग में डाल के थोड़ा बड़ा कट करके आप इस तरीके से ड्रॉप ड्रॉप करते जाएँ तो बिल्कुल परफेक्ट माखन जैसा ये केक लगेगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मटकी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है, मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है। कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लग रही है ये। और मैंने इस केक में अपना हंड्रेड परसेंट दिया था, फिर भी आप एक बार ज़रूर बताइएगा, कुछ कमी हो तो मुझे बताइएगा, मैं नेक्स्ट टाइम उसमें इम्प्रूवमेंट करूँगी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने परफेक्ट माखन बना दिया है। मुझे तो ये केक बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगा और कस्टमर को भी ये केक पसंद आया। तो आप भी मुझे ज़रूर बताइएगा। मैंने यह ग्रास नोज़ल ली है, इसमें मैंने ग्रीन कलर की क्रीम फिल की है। तो आप देख सकते हैं ये भी मैंने ग्रास बना दी है। तो बहुत ही ज़्यादा लुक अच्छा हो गया है इससे। तो I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना फ्रेंड्स। इसके बाद मैंने यहाँ ली ये बफ़ी, चॉकलेट बफ़ी जो आती है, इस पर मैंने गोल्डन डस्ट कर दी है ब्रश से। तो ये बांसुरी का काम करेगी। आप चाहे तो फोंडेंट से ब्रश बांसुरी बना सकते हैं या फिर जो केक के क्रम्स निकलते हैं उनसे भी बना सकते हैं। ये है हमारे केक का फाइनल लुक। I hope आपको वीडियो ज़रूर तो मिलते हैं इस तरह की आसान इंटरेस्टिंग वीडियो में।
पसंद आई होगी।
तक के लिए बाय बाय।